दोस्तों, मेरा नाम शाहनवाज़ है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं VOLTAS BEKO के सबसे एडवांस, प्रीमियम और flagship dishwasher के बारे में, जो कि है 15 प्लेस का। इसका मॉडल नंबर है DF15A। अगर हम इसे डिकोड करते हैं तो ये बनता है dishwasher floor standing 15 place setting anthracite grey colour. इस DISHWASHER के अंदर आपको डुअल डिस्प्ले आता है। एक डिस्प्ले बाहर की तरफ दिया हुआ है जहाँ पर आपको प्रोग्राम का ड्यूरेशन बताता है। दूसरा डिस्प्ले डोर के ऊपर की तरफ दिया हुआ है जहाँ से आप इसे ऑपरेट कर सकते हो। इसके अलावा इसके अंदर आपको प्रो स्मार्ट इन्वर्टर मोटर आती है जो बहुत ही कम ब्रांड के अंदर मिलती है, जिसके वजह से पावर सेविंग ज़्यादा, बिजली का बिल कम, एनर्जी कंजम्पशन काफ़ी कम होता है। इसके अंदर आपको वाईफाई कनेक्टिविटी दी गई है, यानी कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में VOLTAS BEKO के होमविज एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके अपने DISHWASHER को वाईफाई के साथ में कनेक्ट करके दुनिया के किसी भी कोने में रहकर ऑपरेट कर सकते हो। इस DISHWASHER के अंदर आपको 9 वॉश प्रोग्राम आते हैं। उनमें से एक प्रोग्राम ऐसा है जिसका नाम है इन्फिनिटी प्रोग्राम। इस प्रोग्राम के अंदर आप अपने मोबाइल फ़ोन के एप्लीकेशन में एडिशनल प्रोग्राम को डाउनलोड करके भी यूज़ कर सकते हो। इसमें कॉर्नर इंटेंस टेक्नोलॉजी दी गई है, जिसकी वजह से DISHWASHER के अंदर कोने-कोने में वाटर स्प्रे हो पाता है, ताकि आपको वॉशिंग क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल सके। इसके अंदर एलईडी लाइटिंग दी गई है और इसमें आपको 2 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी आती है और 12 साल की वारंटी आती है इसकी मोटर की। इतनी ज़्यादा वारंटी आपको किसी भी ब्रांड के DISHWASHER के अंदर नहीं मिलती है। इसका एम आर पी है 51,990 और ये बेचा जाता है तकरीबन 46 से लेकर 47,000 के आसपास के प्राइसिंग में। प्राइसिंग और ऑफर हमेशा चेंज होते रहते हैं, तो मैंने आपको लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो वहाँ से इसे परचेस भी कर सकते हो। फिलहाल आज की वीडियो को एंडिंग तक की ज़रूर देखना। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो ही आप इसे लाइक करें, शेयर करें, जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, फटाफट से फिर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे आप इसे ओपन करोगे तो इसमें आपको तकरीबन 1.5 मीटर की लेंथ का एक वाटर इनलेट पाइप आता है। कंपनी के बंदे आपके घर पे आके इसे प्रॉपर इंस्टॉल करके जाते हैं। इसके अलावा इसमें आपको एक यूज़र मैनुअल मिलता है, इसे आपको पूरा का पूरा ज़रूर पढ़ना चाहिए। इसमें आपके बहुत सारे सवालों के जवाब छुपे हुए होते हैं। इसी के साथ ही आपको वाटर हार्डनेस चेक करने के लिए स्ट्रिप भी आता है। ये स्ट्रिप आपको अलग से परचेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा इसके अंदर एक डबल टेप का पैकेट भी आता है। ये टेप ज़रूरत के हिसाब से इस्तेमाल किया जाता है, ज़्यादातर जगहों पर इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। सॉल्ट चैम्बर में सॉल्ट को फिल करने के लिए इसमें एक फनल भी आता है, आप इसकी मदद से सॉल्ट चैम्बर के अंदर सॉल्ट को फिल कर सकते हो। इसके अलावा इसके अंदर आपको एक कटलरी बास्केट भी आती है। आप इस बास्केट के अंदर स्पून, नाइफ, फोक को रख के आसानी से धो सकते हो। इसके अंदर फिनिश कंपनी के 2 सैंपल टैबलेट भी आती है और एक छोटा सा रिंसेट का पैकेट भी आता है। आप डेमो के समय पर इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इस DISHWASHER के अंदर सबसे ऊपर की तरफ दिया हुआ इसका कटलरी ट्रे। आप इस ट्रे के अंदर सारे के सारे कटलरी आइटम्स को एक साथ धो सकते हो, जैसे कि फोक, स्पून, नाइफ, टी स्पून और बहुत कुछ। इसी के ऊपर 2 एलईडीज लगी हुई है, यही से पूरे के पूरे DISHWASHER के अंदर लाइटिंग मिलती है। कटलरी ट्रे के नीचे दिया हुआ इसका अपर बास्केट। इस बास्केट के अंदर आप चाहो तो छोटे मोटे बर्तनों को एक साथ धो सकते हो, जैसे कि cup, saucer, glass, wine glass, कटोरिया, टिफिन्स, छोटे बोल और बहुत कुछ।
इस अपर बास्केट के फ्रंट साइड के टिन्स फोल्डेबल होते हैं। अगर आप यहाँ पर मीडियम साइज़ के बॉल को रखना चाहते हो तो आप इसे फोल्ड करके यहाँ पर वो चीज़ों को भी रख सकते हो। आपके पास दोनों ऑप्शन है, आप चाहो तो इन्हें फोल्ड करो, चाहो तो इन्हें फोल्ड ना करो। अपर बास्केट में राइट हैंड साइड में आपको एडजस्टेबल रैक दिए हुए हैं। आप इनके ऊपर कप्स या कटोरियों को रख सकते हो और इसी में कॉर्नर के अंदर आप चाहो तो वाइन ग्लास को होल्ड करवा के भी रख सकते हो। अपर बास्केट एडजस्टेबल होता है। अगर आपने लोअर बास्केट में कोई बड़ा बर्तन रखा है तो आप अपर बास्केट के हेड को एडजस्ट भी कर सकते हो। अपर बास्केट के नीचे दिया हुआ इसका इम्पेलर, जिसे स्प्रे आर्म भी कहा जाता है, यही से अपर बास्केट के अंदर पानी आता है। अपर बास्केट के नीचे दिया हुआ इसका लोअर बास्केट। लोअर बास्केट में आप बड़े बड़े बर्तनों को रख सकते हो, जैसे कि डिनर प्लेट, मीडियम और लार्ज साइज़ का सर्विंग बोल, कुकर, कढ़ाई, पतीली, तवा और बहुत कुछ। लोअर बास्केट में पीछे के दो रोज एडजस्टेबल होते हैं। आप पीछे के दो रोज के टिन्स को एडजस्ट कर सकते हो, यानी कि आप इन्हें फोल्ड करके यहाँ पर बड़े बड़े बर्तनों को रख सकते हो। आप चाहो तो इन्हें फोल्ड करो, चाहो तो इन्हें फोल्ड ना करो। लोअर बास्केट में लेफ्ट हैंड साइड में आपको ट्रे वॉश सपोर्ट दिया हुआ है। आप इन्हें आसानी से एडजस्ट कर कर यहाँ पर बड़े साइज़ के सर्विंग ट्रे को धो सकते हो। इसी तरह का एडजस्टमेंट आपको राइट हैंड साइड में भी मिलता है। आप इन्हें भी आसानी से एडजस्ट कर सकते हो ताकि यहाँ पर भी आप लार्ज साइज़ के सर्विंग ट्रे को धो पाओ। लोअर बास्केट के नीचे दिया हुआ है इसका लोअर स्प्रे आर्म, जिसे कॉर्नर इंटेंस टेक्नोलॉजी का नाम दिया गया है। ये टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा यूनिक है जो आपको इंडस्ट्री में किसी भी दूसरे ब्रांड के अंदर नहीं मिलती है। अगर आप इसके स्प्रे आर्म को कंपेयर करते हो किसी दूसरे ब्रांड के साथ में, तो दूसरे ब्रांड के स्प्रे आर्म जो होते हैं वो नॉर्मली सर्कुलर मोशन के अंदर घूमते हैं, लेकिन जो डिश वॉशर होता है वो रेक्टेंगुलर डिज़ाइन का होता है। यही सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए VOLTAS BEKO ने अपने इस डिश वॉशर के अंदर यूनिक स्प्रे आर्म दिया हुआ है जो कि रेक्टेंगुलर डिज़ाइन का है। इसकी वजह से पानी और सर्फ बर्तनों के कोने कोने में पहुंच पाते हैं, चाहे वो बर्तन आपके कुकर या कढ़ाई क्यों ना हो। इसके अंदर आपको चार ब्लेड्स दिए हुए हैं और चारों के चारों ब्लेड्स में से यूनिक तरीके से पानी सप्लाई होता है, जिसकी वजह से आपको वॉशिंग क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलती है। डिश वॉशर के अंदर बर्तनों को धोने के लिए आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं। सबसे पहले ऑप्शन में सबसे पहली चीज़ लगती है डिश वॉशर सॉल्ट। आप इस चैम्बर के अंदर फनल के मदद से महीने भर के सॉल्ट को फिल करके रख सकते हो। आपको सॉल्ट डेली बेसिस पे डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसके अंदर दो किलो तक का सॉल्ट को स्टोर करके रख सकते हो। जैसे ही सॉल्ट खत्म हो जाता है तो इसका आपको इंडिकेशन आ जाता है डिस्प्ले के ऊपर। सॉल्ट के अलावा इसमें लगता है Dishwasher Rinse Aid. ये भी आपको डेली बेसिस पे डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसके अंदर भी आपको स्टोरेज मिलता है। इसके अंदर आप तकरीबन 210 एम एल तक का रिंसेट को फिल करके रख सकते हो। जैसे ही ये खत्म हो जाता है तो इसका भी इंडिकेशन आपको डिस्प्ले के ऊपर आ जाता है। तीसरी चीज़ डालनी पड़ती है Dishwasher Detergent. इसमें आपको स्टोरेज नहीं मिलता, ये आपको डेली बेसिस पे फिल करना होता है। आप बर्तनों के लोड के हिसाब से इसे फिल कर सकते हो। अगर आप हाफ लोड पे बर्तनों को धो रहे हो तो आपको 15 लेवल तक का सर्फ को फिल करना है। अगर आप फुल लोड पे बर्तनों को धो रहे हो तो आपको 25 लेवल तक का सर्फ को फिल करना होता है। अगर आपको ये तीनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रही है तो आपके पास दूसरा ऑप्शन अवेलेबल होता है टैबलेट का। एक टैबलेट के अंदर सॉल्ट भी आता है, रिंसेट भी आता है और सर्फ भी आता है। एक समय पे पूरा का पूरा एक टैबलेट कंज्यूम हो जाता है, चाहे आप दो ग्लास क्यों ना धो रहे हो।
अगर आप टैबलेट को यूज़ करोगे तो आपको बाकी तीनों चीज़ें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले ऑपरेशन के बारे में। इसमें बाहर के डिस्प्ले में सिर्फ और सिर्फ आपको प्रोग्राम का ड्यूरेशन शो करता है, यानी कि बर्तनों को धोने के लिए कितना समय बचा हुआ है। इस DISHWASHER का पूरा का पूरा ऑपरेशन डोर के ऊपर दिया हुआ है। इसमें सबसे पहला बटन है ऑन और ऑफ का, आप यहीं से DISHWASHER को ऑन और ऑफ कर सकते हो। इसके बाजू में दिया हुआ है वाईफाई रिमोट कंट्रोल का बटन। इस DISHWASHER के अंदर आपको वाईफाई कनेक्टिविटी दी गई है। आप अपने मोबाइल फ़ोन में VOLTAS BEKO के होमविज एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके अपने DISHWASHER को वाईफाई के साथ में कनेक्ट करके दुनिया के किसी भी कोने में रहकर ऑपरेट कर सकते हो। यानी कि इस DISHWASHER को ऑपरेट करने के लिए आपको इसके पास होने की ज़रूरत नहीं है। इस DISHWASHER के अंदर आपको नौ वॉश प्रोग्राम आते हैं, जिसमें सबसे पहले प्रोग्राम का नाम है ऑटो। ऑटो प्रोग्राम के अंदर 40 डिग्री से लेकर 65 डिग्री के बीच के टेम्परेचर में आपका DISHWASHER काम करता है। 112 मिनट से लेकर 180 मिनट के बीच का ड्यूरेशन होता है। 9.4 लीटर से लेकर 12.4 लीटर के आसपास का वाटर कंजप्शन होता है और 0.90 यूनिट से लेकर 1.45 यूनिट के आसपास का इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन होता है। इस प्रोग्राम में डट के हिसाब से ड्यूरेशन और टेम्परेचर सेट होता है। दूसरे प्रोग्राम का नाम है एक्वाफ्लेक्स। इस प्रोग्राम के अंदर आप सारे के सारे मिक्स बर्तनों को एक साथ धो सकते हो, जैसे कि प्लास्टिक, ग्लास या स्टील। इसमें 203 मिनट का साइकिल होता है, 19 लीटर का वाटर कंजप्शन होता है और 1.53 यूनिट का इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन होता है। तीसरे प्रोग्राम का नाम दिया हुआ है इंटेंसिव, जो कि ज़िद्दी बर्तनों के लिए होता है। इसमें 70 डिग्री का टेम्परेचर मिलता है, 170 मिनट का साइकिल होता है, 16.8 लीटर का वाटर कंजम्पशन और 1.51 यूनिट का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होता है। चौथे प्रोग्राम का नाम है इको, जिसमें 50 डिग्री का टेम्परेचर मिलता है, 245 मिनट का ड्यूरेशन होता है, 9.5 लीटर का वाटर कंजम्पशन और 0.94 यूनिट का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होता है। इको प्रोग्राम के अंदर वाटर कंजम्पशन और इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन काफ़ी कम होता है। पांचवें प्रोग्राम का नाम है ग्लास केयर। इस प्रोग्राम के अंदर 40 डिग्री का टेम्परेचर, 120 मिनट का साइकिल, 13.6 लीटर का वाटर कंजम्पशन और 1.20 यूनिट का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होता है। ये स्पेशल प्रोग्राम दिया हुआ है ग्लास के बर्तनों के लिए। छठे प्रोग्राम का नाम है क्विक एंड शाइन, जिसमें आपको 60 डिग्री का टेम्परेचर, 58 मिनट का साइकिल, 10.6 लीटर का वाटर कंजम्पशन और 1.18 यूनिट का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होता है। इस प्रोग्राम के अंदर आप डेली के नॉर्मल बर्तनों को धो सकते हो। सातवें प्रोग्राम का नाम है मिनी, जिसमें 35 डिग्री का टेम्परेचर, 30 मिनट का साइकिल, 10.8 लीटर का वाटर कंजम्पशन और 0.80 यूनिट का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होता है। आठवें प्रोग्राम का नाम है प्री वॉश, जिसके अंदर आपका सिर्फ 15 मिनट का ड्यूरेशन होता है और 4 लीटर का वाटर कंजम्पशन होता है। नौवें प्रोग्राम का नाम है इन्फिनिटी प्रोग्राम। इस प्रोग्राम को आप अपने स्मार्टफोन से यूज़ कर सकते हो। आप अपने मोबाइल फ़ोन में होमविज एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके एडिशनल प्रोग्राम को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। प्रोग्राम के बटन्स के आगे कुछ ऑक्सिलरी फंक्शंस दिए हुए हैं, जिन्हें आप चाहो तो सिलेक्टेड प्रोग्राम्स के अंदर ऐड कर सकते हो। इनमें सबसे पहले फंक्शन का नाम है ट्रे वॉश। आप इस ऑप्शन को नॉर्मली दो प्रोग्राम के अंदर ऐड कर सकते हो। सबसे पहला आता है एक्वाफ्लेक्स और दूसरा आता है इंटेंसिव। ये दोनों प्रोग्राम के अलावा किसी भी तीसरे प्रोग्राम में ये फंक्शन ऐड नहीं होता है। इसकी वजह से ड्यूरेशन बढ़ जाएगा, लेकिन आपको वॉशिंग क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलेगी।
ट्रे वॉश के बाद में आता है फास्ट प्लस का ऑप्शन। आप इस फंक्शन को यूज़ करके तकरीबन 55% तक का ड्यूरेशन को कम कर सकते हो, जिसमें आपको 70% तक का फास्टर क्लीनिंग मिलती है। जैसे कि एक प्रोग्राम है जिसका नाम है एक्वाफ्लेक्स, जो कि तीन घंटा तेईस मिनट का होता है। अगर आप उसमें फास्ट प्लस को प्रेस करोगे तो ये एक घंटा दस मिनट का हो जाएगा। दूसरा प्रोग्राम है इंटेंसिव, जो दो घंटा पचास मिनट का होता है। फास्ट प्लस को प्रेस करने के बाद में एक घंटा दस मिनट का हो जाता है। तीसरा प्रोग्राम है इको, जो चार घंटा पाँच मिनट का होता है। फास्ट प्लस को प्रेस करने के बाद में ये दो घंटा पंद्रह मिनट का हो जाता है। और चौथा प्रोग्राम है ग्लास का, जो दो घंटे का होता है। इसको प्रेस करने के बाद में एक घंटा बत्तीस मिनट का हो जाता है। इसके बाद में दिया हुआ है स्टीम ग्लॉस का फंक्शन। आप इसको ऐड करके ड्राइंग एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हो। आप इस फंक्शन को नॉर्मली तीन प्रोग्राम के अंदर यूज़ कर सकते हो। पहला है ऑटो, दूसरा है एक्वाफ्लेक्स और तीसरा आता है इंटेंसिव। इसकी वजह से ड्यूरेशन बढ़ जाता है, लेकिन आपको ड्राइंग एफिशिएंसी काफ़ी बेहतरीन मिलती है। इसके बाद में ऑप्शन दिया हुआ है सुपर रिंस का। अगर आपको बर्तनों को धोने के बाद में भी बर्तनों के अंदर से स्पॉट नज़र आता है Detergent की वजह से, तो आप कुछ प्रोग्राम के अंदर इस फंक्शन को ऐड कर सकते हो। इस फंक्शन को ऐड करने के बाद में आपको बेटर रिंसिंग मिलती है। आप इस फंक्शन को ऑटो प्रोग्राम, इंटेंसिव प्रोग्राम या इको प्रोग्राम के अंदर ऐड कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको रिंसिंग क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलेगी। इसके बाद में फंक्शन दिया हुआ है हाफ लोड का। अगर आपके पास कम बर्तन है तो आपको फुल लोड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको लोअर बास्केट के अंदर बर्तनों को लोड करना और आपको हाफ लोड के फंक्शन को प्रेस करना है। इस फंक्शन की वजह से आपका वाटर कंजम्पशन और बिजली का बिल काफ़ी कम कंज्यूम होता है। हाफ लोड के बाजू में ऑप्शन दिया हुआ है सेटिंग का। ये सर्विस की टीम का काम है, तो हमें इसके अंदर कुछ भी इन्वॉल्वमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। सेटिंग के बाद में दिया हुआ है आपको टाइम डिले का बटन, यानी कि आप इसमें 24 घंटे तक का टाइमर लगाकर इसको ऑटोमेटिकली ऑन कर सकते हो। टाइम डिले के बाजू में दिया हुआ है सिलेक्ट का बटन, यानी कि ये बटन को प्रेस करके आप टाइम डिले के ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो। सिलेक्ट बटन के बाद में आपको दिया हुआ है इसका डिस्प्ले। इस डिस्प्ले के अंदर आपको वाईफाई का सिंबल और ड्यूरेशन कितना बचा हुआ है, सॉल्ट और रिंसेट का इंडिकेशन, ये सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन मिलती है। इसके बाद में दिया हुआ स्टार्ट और पॉज का बटन, यानी कि ये बटन को प्रेस करके आप प्रोग्राम को स्टार्ट और पॉज कर सकते हो। सबसे आखिरी में होम विज का सिंबल बना हुआ है, यानी कि आपको बता रहा है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में होम विज के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके इसको अपने मोबाइल फ़ोन से भी ऑपरेट कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों मेंटेनेंस के बारे में। Dishwasher में मेंटेनेंस के तौर पे आपको सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान देना पड़ता है, जिसमें सबसे पहली चीज़ आती है इसके स्प्रे आर्म। जैसे हमने पहले बात की कि इसके अंदर आपको कॉर्नर इंटेंस टेक्नोलॉजी दी गई है, यानी कि इसके अंदर आपको चार ब्लेड्स दिए हुए हैं। तो बहुत बार इनके होस के अंदर छोटे मोटे पार्टिकल्स जाकर जमा हो जाते हैं, जिसकी वजह से वाटर सप्लाई नहीं हो पाता। तो आपको हर साइकिल के बाद में इसे प्रॉपर वे में निकालना है, अच्छे से साफ करके फिर से लगा देना है। स्प्रे आर्म के बाद में दूसरी चीज़ आती है इसके फ़िल्टर। इन फिल्टर्स के ऊपर बहुत बार गंदगी जाकर जमा हो जाती है, जिसकी वजह से पानी ड्रेन नहीं हो पाता है। तो आपको हर साइकिल के बाद में इन्हें निकालना है, अच्छे से क्लीन करना है, फिर से लगा देना है। ये थ्री इन वन फिल्टर होता है। अगर आप इन दोनों चीज़ों को रेगुलरली क्लीन करते रहोगे तो आपको मेंटेनेंस के तौर पे और कोई भी चीज़ ध्यान देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस Dishwasher के अंदर लेफ्ट हैंड साइड में इसका रीजनरेशन सेटिंग होता है, यानी कि हार्डनेस लेवल को चेक करके यहीं से सेटिंग की जाती है। और राइट हैंड साइड में अपर के पोर्शन में एक फ़ैन लगा हुआ होता है।
तो दोस्तों मैंने आपको इसका लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर, अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो वहाँ से इसे परचेस भी कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें, जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे।